आप सबको मेरा नमस्ते आज मैं आपको ये सेशन में कोलोस्टरम के बारे में पताने वाली हूँ है के दिवारा ये енतौरल बहुत है महत्वकाह आपको ध्यान से सुनना है ये जो और ने न दिन जबी डिलीवरिए के बाद जो मा को दूद का और हाता बोलते है पले रंगा होता एक कि इस विटमीन की मातरा है भाट ज्यादा मातरा में है विटमिन A आपको मालोमी है, हम लोगे ने पहले बताया था कि इन्फेक्शन रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने के लिए विटमिन A की बहुत ही महत्वपुर्णा है, उसमें IGA करके इम्मुनोगलोबिन है, वो भी रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने में बहुत मदद रू दूसरे कुलोस्ट्रम में बहुत सारे अच्छे मा के किटानू है, जो बच्चे के सहत के लिए बहुत अच्छे है, हम दोगर ने टुटॉर में बताया हुआ है कि कैसे वो किटानू जो बच्चे की आत होती है, आत पे वो कैसे असर करता है, और कैसे वो जो दूसरे जो बचाता है बच्चे को ठीक है तो यह जो कुलोस्ट्रम है तुरंत ही बच्चे को देना है जैसे ही बच्चा पैदा हुआ मा के पेट पे रखना है बच्चा खुद अपने आप चाके मा का दूद लेगा दूसरा क्या है कि यह कुलोस्ट्रम में एक हमो करके प्रिबायोटिक ह Human Milk Collegosaccharide वो जो अच्छे किटानों है उसका खाना है तो भगवार ने तो अच्छे किटानों डाले ही हुए मा के दूद में लेकिन उसके साथ वो अच्छे किटानों को खाने के लिए खाना भी डाला हुआ है उसको Human Milk Collegosaccharide बोलते है तो उसके भी बहुत सारे फाइदे है दूसरा क्या होता है कि जो बच्छा मा का दूद कुलोस्ट्रम ठीक तरह से लेता है उसको infection लो कम होता ही है लेकिन जो jaundice बोलते है jaundice, jaundice की मातरा भी कम हो जाती है ठीक है? आपको ध्यान में रखना है कि जबी भी आप बच्चे को दूद पलाए तो उसकी जो technique है वो technique से दूद पलाना है वो technique हम लोग आपको दूसरे session में बताएंगे कि कैसे technique से दूद पलाना है लेकिन जितना हो सके आपको तुरंधी कोलोस्ट्रम देना है कभी-कभी ऐसा होता है कि बच्चा या तो बहुत सुस्त है या तो बच्चा लैच नहीं कर रहा है या तो बच्चा भुत सो रहा है तो ये टाइम में आपको मा को कैसे दूद निकालना उसकी भी technique हम लोग ने बताई है कि अगर technique से निकालना है दूद और तुरंती बच्चे को देना है ठीक है बहुत सारे हॉस्पिटल में वो लोग, डॉक्टर्स लोग बोलती कि बहार का पाउडर का दूद चालो करो सेजेरिन में पाउडर का दूद चालो करो आपको पाउडर का दूद चालो करने के बिल्कुल जरूद नहीं है मा को सिखाना है कैसे अपना दूद निकाले और बच्चो को दे लेकिन सबसे पहले तो सबसे बढ़िया चीज है कि अगर आप तुरंती जैसे बच्चा पदा हुआ इसको मा के चाती पे रखना है और बच्चा अपने आप खुट पे जाके स्थन पे जाके दूद लेगा ये तो होगे आपका कोलोस्टरम का टूटोरल आपको बहुत पसंद आएगा और आप देखे और मदर को और माता को ये सारे इंफोर्मिशन आपको देनी है धन्यवाद सुनहरा घंटा और खीस पिलाने के महत्व पर बने स्पोकन टूटोरियल में आपका स्वागत है इस टूटोरियल में हम सीखेंगे सुनहरा घंटा और इसका महत्व नवजाचिशु को खीस पिलाने के लाब शुरू करते हैं पहले ये समझते हुए कि सुनहरा घंटा क्या है नवजाचिशु के जनम के बाद के पहले घंटे को सुनहरा घंटा कहा जाता है ये पहला घंटा शिशु की वृद्धी और विकास के लिए बहुत जरूरी है मा के स्तनपान की अवधी में ये एक महत्वपून कारक भी है ये समय मा और उसके शिशु के बीच के बंधन को मजबूत करने में मदद करती है दोनों के बीच लगातार त्वचा से त्वचा का संपर्क शुरू किया जाना चाहिए त्वचा से त्वचा का संपर्क क्या है त्वचा से त्वचा का संपर्क जल्द से जल्द दूद पिलाना शुरू करने का सबसे अच्छा तरीका है शिशु रेंगने का प्रयास करेगा और अपने मुह से मा के स्तन को पकड़ने की कोशिश करेगा इसे breast crawl कहते हैं जिसे एक अन्य टुटोरियल में समझाया गया है अब स्तन पान के अलग-अलग चर्णों को देखते हैं और इसकी सनरचना को भी स्तन का दूद तीन मुख्य चर करता है ये चरण है खीस, transition दूद और परिपक्व दूद हर एक चरण शिशु की बदलती और बढ़ती जरूरतों के लिए सबसे सही है हम पहले चरण के बारे में विस्तार से सीखेंगे जो की खीस है खीस सबसे पहले बनने वाला स्तन का दूद है यह गाढ़ा, चिप-चि या फिर हलके पीले या गेहरे पीले रंग में होसता है, यह इतना कीमती है कि इसे टरल सोने के नाम से भी जाना जाता है, खीस में मौजूद बीटा कैरोटिन से पीला रंग होता है गर्भावस्ता के 12 से 16 हफ्ते में स्तनों में खीस बनना शुरू हो जाता है प्रसव के बाद यह स्तन से निकलने लगता है यह खास दूद सिरफ प्रसव के पहले 2 से 4 दिनों तक ही आता है यह पहले दिन कम निकलता है लगभग 40 से 50 मिलिलीटर जो की लगभग 3 बड़े चमच दूद होता है फिर 2 से 4 दिनों के बीच दूद जादा बनने लगता है तीसरे दिन दूद 300 से 400 मिलिलीटर तक बढ़ जाता है यह लगभग 20 से 25 बड़े चमच दूद होता है भले ही खीस कम निकलता है पर ये बहुत ताकतवर होता है। यह पचने में आसान होता है जो इसे शिशू के लिए सबसे अच्छा पहला भोजन बनाता है। इसमें प्रोटीन जादा और कार्बो हाइडरेट कम होता है। यह अच्छे फैट से भी भरपूर है। यह अच्छा फैट नवजाज शिशु के विकास के लिए जरूरी है यह शिशु के दिमाग के अच्छे विकास के लिए भी जरूरी है और आंखों के लिए भी खीस में इनफेक्शन से लड़ने वाले तत्व भी भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं जैसे कि एंटी बॉडिज, और लिउकोसाइट्स विकास और सुरक्षात्मक कारक भी होते हैं इसके अलावा इसमें बहुत जादा विटामिन A, E, B12 और K शामिल हैं खीस में बड़ी संख्या में सफेद रक्त कोशिकाएं भी मौजूद होती हैं शिशु की रोगों से लड़ने की शकिक मजबूत करता है और रोग पैदा करने वाले कारकों से लड़ने में मदद करता है इसमें ऐसे घटक हैं जो बैक्टीरिया से लड़ने में मदद करते हैं खीस नवजाद के लिए बहुत जादा फाइदे मंद होता है हर एक फाइदे को एक एक करके देखते हैं खीस शिशु के लिए कुद की यह विशेश रूप से antibody से भरपूर होता है उदाहरण के लिए immunoglobulin A, M और G इन में से immunoglobulin A जिसे IgA के नाम से जाना जाता है वह सबसे जरूरी है वे शिशु के अंगों के उन हिस्सों पर परत चड़ाते हैं जिनको infection जल्दी हो सता है जैसे गले, फेपडे और आंतों की परत पर IgA किटानूं से बंधता है और उन्हें बे असर करता है यह किटानूं को शिशु के खून में आने से रोकता है खीस शिशु की रोगों से लड़ने की शक्ति को नियंतरित करने में मदद करता है उनके शरीर में T helper cells के स्तर को संतुलित करता है T helper cells में असंतुलन का प प्रतिरक्षा बिमारियों में प्रतिरक्षा प्रणाली शरीर में स्वस्थ कोशिकाओं पर हमला करती है हमारी सत्तर प्रतिशत से अधिक प्रतिरक्षा आन्त में होती है शिशु के पेट के स्वास्थ में खीस का बहुत बड़ा काम होता है यह शिशु के पेट के वातावर को कम करता है तनाव और चिंता के खत्रे को भी कम करता है चलिए समझते हैं कि खीस शिशू की आंत के लिए कैसे फाइदमंद है एक नवजद शिशू लीकी गट के साथ पैदा होता है आंत की अंधरूनी परत की कोशिकाओं के बीच अंतर होते हैं इन अंतरों में से वाइरस बैक्टीरिया और एलर्जी करने वाले कारक शिशू के शरीर में आ सकते हैं खीस अंतरों को भरदा है कोई भी नुकसान करने वाले रोगाणू इसके बीच से ना जा सके आंतों की कोशिकाओं की परत में ब्रश की तरह का किनारा होता है इसे माइक्रोविली के नाम से जाना जाता है खीस इन माइक्रोविली के बढ़ने और फैलने में मदद करता है यह पोशक तत्वों के सोखने को बढ़ावा देने में मदद करता है खीस आंत की कोशिकाओं से म्यूसिन के सरावित होने को बढ़ाता है म्यूसिन आंतों की दिवारों की परत पर एक परत बनाता है यह किसी भी खराब बैक्टीरिया के आने को रोकता है खीस में human milk oligosaccharides भी होता है जिसको HMO कहा जाता है वे prebiotics के रूप में काम करते हैं इसका मतलब है कि वे शिशु की आंत में अच्छे बैक्टीरिया के बढ़ने को बढ़ावा देते हैं वे रोक जनकों को आंत की कोशिकाओं से जुड़ने से रोकते हैं ये शिशु के दिमाग के बढ़ने के लिए भी फाइदे मंद है शिशु को खीस पिलाने से उसका पेट पाचन के लिए तैयार होता है यह शिशु को मेकोनियम निकालने में मदद करने के लिए रेचक के रूप में काम करता है मेकोनियम शिशु का पहला गहरा काला या गहरा हरा मल है जब वह मा के गर्ब में होता है तो यह उसकी आंतों में बनता है मेकोनियम के जल्दी निकलने से पीलिया को रोकने में भी मदद मिलती है मेकोनियम में बिली रूबिन होता है खीस के रेचक गुन उसे बिली रूबिन को बाहर निकालने में मदद करते है यदी शिशु को पूरी तरह से नहीं पिलाया जाता है मल में से बिलिरुबिन आंतों में दोबारा सोखा जाता है फिर यह उसके शरीर में इकठा होता है और इससे पीलिया हो जाता है कि इसकी एक खास बात ये है कि इसमें वृद्धी के कारकों की बहुत जादा संख्या है जैसे कि insulin-like growth factor 1 और insulin-like growth factor 2 वे उतक के बढ़ने मरमत और विकास के लिए जरूरी है एक अन्य वृद्धी का कारक जो खीस में जादा है वो है VEGF इसे vascular endothelial growth factor कहते हैं यह नई रक्त वाहिकाओं के विकास को बढ़ावा देता है खीस epidermal growth factor का एक प्रमुक जरिया भी है यह शिशू की आंत के सामान्य तरीके से बढ़ने के लिए बहुत जरूरी है चोट लगने पर आंतों की परत की मरमत के लिए भी यह जरूरी है इस तरह यह नवजाद शिशू में आंतों की बिमारी से सुरक्षा देता है उदाहरन के लिए necrotizing enterocolitis जिसे NEC के नाम से जाना जाता है यह आंत की सूजन के कारण होने वाली स्थिती है खीस पिलाने से शिशू के खून में शुगर कास्तर कम होने से रोकने में भी मदद मिलती है अतहर खीस पिलाना शिशू के लिए बहुत फाइदेमंद है खीस पिलाने के बारे में कुछ मिथख है पहला मिथख ये है कि खीस को फैंक देना चाहिए क्योंकि वह बासी होता है यह सही नहीं है खीस ना तो बासी होता है और ना ही यह शिशू के लिए नुकसान दायक है बलकि यह नवज़ाच शिशू के लिए बहुत जरूरी है स्थन पान में देरी होने पर भी इसे फैंकना नहीं चाहिए शिशू को स्थन पान कराने में किसी भी तरह की देरी खीस के बनने में देरी का कारण बनेगी जैसे शिशू का स्थन से गलत जुड़ाव के कारण स्थन पान में देरी इस्थिती में मा अपना खीस खुद ही निकाल सकती है और इसे शिशु को पिला सकती है वहस्तन को पीछे खींच कर फिर दबा कर और छोड़ने के तरीके से ये कर सकती है इससे शिशु को अनावश्यक रूप से प्रिलैक्टियल फीड्स पिलाने से बचाव होगा स्तनपान शुरू होने से पहले नावश्यक शिशु को प्रिलैक्टियल फीड्स दिया जाता है जैसे की शहद, पानी, गुड, जड़ी बूटी के घोल, पशु का दूद, बाजार का डिब्बे वाला दूद ये खादेपदार्थ शिशु को जरूरी पोशक तत्वों से दूर करते हैं, यह नवजाद शिशुों में इनफेक्शन के खत्रे को भी बढ़ाते हैं कुछ लोग सोचते हैं कि खीश शिशु के लिए पर्याप्त नहीं है, कई महिलाएं सोचती हैं कि उनके स्तन में दूद कम बनता है यह सही नहीं है, स्तन के दूद का बनना आम तोर पर शिशु की जरूरतों के अनुसार होता है जनम के बाद पहले कुछ दिनों में शिशु को बहुत कम मात्रा में दूद की जरूरत होती है पहले दिन उनके पेट में लगभग 20 मिलिलीटर दूद जा सकता है इसलिए मा को बार बार दूद पिलाते रहना चाहिए पहले कुछ दिनों तक शिशु को दिन में लगभग 10 से 12 भार दूद पिलाना चाहिए, धीरे-धीरे कुछ दिनों के बाद दूद बढ़ेगा। पांचवे दिन मा के स्तनों में ट्रांजिशनल दूद बनना शुरू हो जाता है। यह खीस और ट्रांजिशन दूद की तुलना में जादा पतला होता है। हालांकि यह कम गाड़ा होता है, फिर भी यह शिशु के लिए कुदर्ती रूप से अच्छा आहार होता है। याद रखें कि 6 महीने तक केवल स्तन पान कराना चाहिए। शिशु 6 महीने का हो जाए तब पूरक आहार शुरू करना चाहिए। इसे स्तन पान के साथ देना चाहिए। स्तन पान दो साल या उससे जादा समय तक जारी रखना चाहिए। इसका लाब जीवन भर रहता है मा और शिशु दोनों के लिए। अब ये टुटॉरियल यहीं समाप तो होता है। IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ। हमसे जुडने के लिए धन्यवाद। कर दो हमसे जुडने के लिए। कर दो हमसे जुडने के लिए। हमसे करेंक लिए। कर दो आ है मैंVIS एग